Hello everyone and welcome to GPAT classes. आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Tolbutamide के बारे में और basically will deal about the synthesis of tolbutamide, its and its structure. तो जीपैट के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी फेमस ड्रग्स हैं उनका structure बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उनका IUPAC name, उनकी synthesis इंपॉर्टेंट होती है। पिछले वीडियोस में मैंने ये बताया था कि synthesis इस वजह से भी इम्पॉर्टेंट होती है कि किसी ड्रग की synthesis करने से आप बहुत सारी बेसिक Organic Chemistry को लर्न भी कर सकते हैं, तो वो आपको फ़ायदा देती है अगर आप इसको समझ के पढ़ेंगे तो। तो इसी क्रम में हम पढ़ते हैं Tolbutamide. तो Tolbutamide एक एंटी डायबिटिक ड्रग है, आप जानते हैं ये एक एंटी हाइपरग्लाइसेमिक या इसको हम कहेंगे एंटी डायबिटिक ड्रग है ये। सो Tolbutamide का नाम बड़ा अच्छा सा है, इससे आपको इसके स्ट्रक्चरल फीचर के बारे में पता लग जाता है कि टॉल से तो समझ में आता है टॉलवीन। तो अगर आप ध्यान से देखें तो टॉलवीन यहाँ पाया जाता है, टॉलवीन structure इसके अंदर मौजूद है। कौन सा वाला है? ये वाला हिस्सा है, ये टॉलवीन का हिस्सा है। ब्यूट, ब्यूटा से आपको पता लगता है कि यहाँ पर एक ब्यूटाइल ग्रुप मौजूद है। तो ब्यूटाइल ग्रुप मतलब चार कार्बन वाला ये वाला ग्रुप मौजूद है। तो एक, दो, तीन, चार कार्बन यहाँ पर मौजूद है। और एमाइड वर्ड से आपको ये पता लग जाता है कि यहाँ पर एमाइड ग्रुप है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सी ओ एन एच बॉन्ड मौजूद है। आ, आप इसको यहाँ भी कह सकते हैं और इस तरफ भी कह सकते हैं। तो Tolbutamide इस तरीके से कहा जाता है इसको, क्योंकि यहाँ पे टॉलवीन ग्रुप भी मौजूद है, ब्यूटाइल ग्रुप भी मौजूद है और यहाँ पर एमाइड यानी कि सी ओ एन एच ग्रुप भी मौजूद है। तो ये बेसिकली Tolbutamide का structure है। तो इसमें अब हम पढ़ते हैं इसका IUPAC nomenclature, ठीक है। तो IUPAC nomenclature पे यदि हम आए तो ध्यान दीजिए कि यहाँ पर बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप हैं। यहाँ पे एमाइड फंक्शनल ग्रुप भी है, ठीक है, यहाँ पर बेंजीन भी है, और यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो सबसे सीनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप है, वो है आपका सल्फोनामाइड वाला फंक्शनल ग्रुप या सल्फोनाइल ग्रुप जो है यहाँ पर मौजूद है, सल्फोनिक एसिड डेरिवेटिव यहाँ पर मौजूद है। तो ये हमारा यहाँ पर प्रिंसिपल ग्रुप होगा और इसी पर सारे के सारे जो आप देख रहे हैं ये सब सब्सटीट्यूएंट्स माने जाएंगे। तो जो इसका नॉमेनक्लेचर किया जाता है वो कुछ ऐसे किया जाता है कि यहाँ पर हम बेंजीन सल्फोनामाइड को मेन हिस्सा मानते हैं। जो मेन जो पेरेंट हिस्सा है वो आपका बेंजीन सल्फोनामाइड वाला हिस्सा है और बाकी के सारे सल्फोनामाइड हो गया आपका एस ओ टू एन एच, ठीक है, दोबारा लिख देता हूँ। तो ये पूरा जो बेंजीन सल्फोनामाइड वाला ग्रुप है ये आपका मेन हिस्सा है और बाकी के सारे इसके ऊपर सब्सटीट्यूएंट की तरह है। तो अब एक एक करके हम सब्सटीट्यूशन का नाम देते हैं। तो जैसा कि ऊपर नाम ऑलरेडी लिखा हुआ है, लिखा है कि एन पर ब्यूटाइल अमाइनो है। अगर आपको थोड़ा सा और समझाऊं तो ये कुछ सल्फोनामाइड हुआ आपका, ये बेंजीन सल्फोनामाइड हुआ, ये हो गया बेंजीन रिंग, और सल्फोनामाइड हो गया S double bond O double bond O और आपका एन एच टू। तो इस तरीके से बेंजीन सल्फोनामाइड ग्रुप आपका हो गया। तो स्टार्ट करते हैं हम एन से। एन पर क्या है? एन का मतलब है यहाँ पर जिस एन की बात हो रही है बच्चों, वो ये वाला एन है, ये वाला नाइट्रोजन है, इसकी बात हो रही है। एन पर है ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल। देखिए इसके लिए हम यहां से चलेंगे, ये है ब्यूटाइल, इतना हिस्सा जो है वो आपका ब्यूटाइल वाला हिस्सा है। ये वाला हिस्सा ऑब्वियसली अमाइनो वाला हिस्सा है, ठीक है। और जो ये वाला हिस्सा है ये सी डबल बॉन्ड ओ है, right, C double bond O. तो सी डबल बॉन्ड ओ कौन सा ग्रुप होता है? कार्बोनिल ग्रुप होता है। तो ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल, तो ये पूरा का पूरा हिस्सा जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ये आपका ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल है। ये हो गया ब्यूटाइल, ये वाला हिस्सा हो गया अमाइनो, और ये वाला हिस्सा हो गया कार्बोनिल। और ये किस पर जुड़ा हुआ है? इस एन पर है। तो इसीलिए नाम शुरू होता है एन पर ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल। तो यहां पर हमने सल्फोनामाइड के इस एन पर, आप देख सकते हैं इस एन पर जो सब्स्टिट्यूएंट थे उसको बता दिया, ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल, ठीक है। तो एन पर आपका ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल था, जैसा कि आपने देख लिया। उसके बाद फोर पर मिथाइल, फोर पर मतलब ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड पोजीशन, ये थर्ड पोजीशन और ये फोर्थ पोजीशन। तो फोर्थ पोजीशन पर क्या जुड़ा है? मिथाइल जुड़ा हुआ है। तो एन पर है ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल और फोर्थ पोजीशन पर आपका जुड़ा है मिथाइल, और बाकी का पूरा हिस्सा जो बचता है अब वो बचता है बेंजीन सल्फोनामाइड। तो इसीलिए एक बार फिर से यदि मैं structure को दोबारा बनाऊं तो ये इसका IUPAC नाम कुछ इस तरीके से कहता है कि सल्फोनामाइड के एन पर, एन पर जुड़ा है ब्यूटाइल, ब्यूटाइल हो गया सी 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 ब्यूटाइल, फिर अमाइनो और फिर carbonyl, C double bond O. तो ब्यूटाइल अमाइनो कार्बोनिल और फोर पर है मिथाइल और बाकी का जो पूरा हिस्सा है वो क्या है? Benzene sulphonamide. तो एन पर butyl amino carbonyl, four methyl benzene sulfonamide, इसका IUPAC नॉमेनक्लेचर होता है। तो देखिए IUPAC नॉमेनक्लेचर अगर आप अपने सेमेस्टर के एग्जाम्स में लिखते हैं तो ये बहुत ही इंप्रेसिव होता है, एग्जामिनर इसमें आपको अच्छे नंबर देता है, प्लस साथ ही साथ आपका IUPAC नॉमेनक्लेचर का कंसेप्ट भी सही होता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसकी Synthesis पर। तो इसकी दो मेथड्स ऑफ Synthesis हैं। मेथड नंबर वन है जिसमें हमारे पास एक बेंजीन सल्फोनामाइड ग्रुप है, ठीक है, फोर मिथाइल और बेंजीन सल्फोनामाइड ग्रुप है। इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं।
आइसोसाइनेट ग्रुप से, आइसोसाइनेट ग्रुप से हम इसकी अभिक्रिया रिएक्शन करा रहे हैं। तो देखिए एक जनरल रिएक्शन, ये बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, एक ही स्टेप में पूरा का पूरा Tolbutamide बन जाता है। हमें ये समझना पड़ेगा कि जब आप किसी एमीन की, मान लीजिए R dash N H two कोई एमीन है, यहाँ पर ये आर डैश जो है वो इस S O two C six H five C S C six H four C S three को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये है हमारा यहाँ पे आर डैश. तो जब आप किसी एमीन डेरिवेटिव की या किसी एमीन की रिएक्शन कराते हैं आइसोसाइनेट से, आइसोसाइनेट मतलब R double dash N C O, isocyanate के साथ रिएक्शन कराते हैं। अब यहाँ पर आर डबल डैश कौन है, ये वाला जो ब्यूटाइल ग्रुप है ये हमारा इस आर डबल डैश को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब आप किसी एमीन की, ये कौन है आपका एमीन है, इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रहे हैं आप, आइसोसाइनेट के साथ। तो जब एमीन किसी आइसोसाइनेट के साथ रिएक्शन करता है तो R dash N H C double bond O single bond N H single bond R double dash, यानी कि यूरिया के डेरिवेटिव्स बनते हैं। ठीक है, यूरिया के डेरिवेटिव्स यहाँ पर बनते हैं, यूरिया डेरिवेटिव बनता है। तो आप भी देख रहे हैं यहाँ पर यूरिया डेरिवेटिव ही तो है, N H C O N H ये वाला बॉन्ड बनता है। तो ये एक तरीके से यूरिया का डेरिवेटिव ही माना जा सकता है। तो जो किससे बना है, एमीन और आइसोसाइनेट की रिएक्शन से। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर हमने कौन सी बेसिक रिएक्शन को अप्लाई किया है, यही रिएक्शन आपको समझना था। तो आप बेंजीन सल्फोनामाइड ले लेते हैं जिसका एमीन यहाँ पर ब्यूटाइल आइसोसाइनेट के साथ रिएक्शन करता है और यहाँ पर हमारी ड्रग Tolbutamide बनाता है। इस रिएक्शन में टेम्परेचर शुरुआत में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड रखते हैं और बाद में मैक्सिमम 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक ये रिएक्शन ले जाते हैं। तो इस तरीके से आपका मेथड नंबर वन से हम Tolbutamide बनाते हैं। और बेसिक कंसेप्ट याद रखिएगा, भूलिएगा मत, बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरा मेथड होता है आपका, मेथड नंबर टू पर चलते हैं। मेथड नंबर टू सिंपल है, थोड़ा लेंदी है, but it is also simple method. तो क्या है इस मेथड में, देखिए इस मेथड में क्या है बच्चों कि इस मेथड में हमने सबसे पहले लिया टॉलवीन। ठीक है, हमने सबसे पहले यहाँ पे टॉलवीन लिया। टॉलवीन की रिएक्शन हमने कराई क्लोरोसल्फोनिक एसिड से, C L S O three H से। तो C L S O three H से यहाँ पर एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो बेंजीन जो है वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन देता है। तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में जो इलेक्ट्रोफाइल है वो है S double bond O double bond O single bond C L positive, ये क्लोरोसल्फोनाइल ग्रुप। ठीक है, ये आपका क्लोरो सल्फोनाइल ग्रुप जो है ये आपका यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है। तो ये क्लोरोसल्फोनाइल ग्रुप है, ये पैरा पर जाकर के अटैक करता है। पैरा पर ही क्यों अटैक करा? क्योंकि मिथाइल ग्रुप जो है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ऑर्थो पर स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से नहीं बनेगा, पैरा पर बनेगा, तो इसलिए SO2Cl बन जाता है। अब आप इसकी अमोनिया के साथ रिएक्शन कराते हैं। अमोनिया के साथ रिएक्शन कर, कराने के समय में इसका एक Cl और अमोनिया का एक हाइड्रोजन HCl बन के निकल जाएगा और ये SO2 NH2 बनाएगा। तो दैट मीन्स ये हमारा जो इस वक्त है बेंजीन सल्फोनामाइड बन गया है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम पिरिडीन की और आ, क्या कहते हैं इथाइल क्लोरोफॉर्मेट के साथ रिएक्शन कराते हैं। तो इथाइल क्लोरोफॉर्मेट के साथ रिएक्शन कराने में बहुत आसान है। अगेन यहाँ पे एक Cl और नाइट्रोजन का एक H। हमेशा ध्यान रखिए जहां कहीं भी एक हेलोजन है, मेनली Cl या Br है, और कोई भी नाइट्रोजन का कोई डेरिवेटिव है, अमोनिया है या कोई एमीन है, ये आपस में रिएक्शन करते हैं तो एक HCl out हो जाता है और नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में बॉन्ड फॉर्म हो जाता है। जैसे यहाँ पर Cl हटा तो आ, क्या कहते हैं नाइट्रोजन और सल्फर के बीच में यहाँ पे बॉन्ड बन गया। इन द सेम वे यहाँ पर अब Cl और N का एक H रिएक्शन करेंगे और HCl निकाल देंगे और फिर उसके बाद N की जो अटैचमेंट हो जाएगा यहाँ पे Cl CO C2H5 के साथ हो जाएगा, Cl हट जाएगा। तो अगर आप देखें क्लोर इथाइल क्लोरोफॉर्मेट को तो वो कुछ इस तरीके से है, C double bond O single bond C two H five, तो ये क्लोरो हट जाएगा और C डबल बॉन्ड O वाला इस नाइट्रोजन के साथ अटैच हो जाएगा जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो इस तरीके से ये एक एस्टर डेरिवेटिव काइंड ऑफ बन जाएगा। अब उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन बहुत ही सिंपल एमिनेशन की रिएक्शन है जिसमें आप जो है ब्यूटाइल एमीन को यूज कर रहे हैं। ब्यूटाइल एमीन को यूज करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, एक प्रकार से इस रिएक्शन में एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी जिसमें ये वाला हिस्सा C two H five O, C two H five O और इधर इस नाइट्रोजन से एक H आएगा और ये C two H five O H बन के निकल जाएगा और यहाँ पे इस कार्बोनिल ग्रुप के साथ ये नाइट्रोजन पूरा पूरा जुड़ जाएगा। बेसिकली यहाँ पर एक न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ही होती है। अब मैकेनिज्म मैं यहाँ पे आ, किसी और वीडियो में आपको बता दूंगा, बहुत आसान है रिएक्शन। यहाँ पर क्या है, बेसिक कंसेप्ट ये है कि एक एस्टर है, एस्टर कौन सा है, R C double bond O single bond O single bond R dash, एक एस्टर है और इसकी रिएक्शन हो रही है R double dash N H two के साथ, ठीक है। तो होगा क्या, जब एक एस्टर की, देखिए ये पूरा एस्टर है, इसकी रिएक्शन हो रही है एक एमीन के साथ, तो उस वक्त क्या होगा, एस्टर में से R C double bond O तो वैसा ही रहेगा, R double dash N H two में से ये जो एन एच है आपका इसके साथ जुड़ जाएगा और आर डबल डैश बना देगा। इस तरीके से R double dash N H इस कार्बोनिल के साथ जुड़ जाएगा और ये जो ओ आर डैश आप देख रहे हैं ये आपका R dash O H alcohol बनके अलग हो जाएगा। तो एक प्रकार से एस्टर का बॉन्ड यहाँ पे टूटा है और जो अल्कोहल वाला हिस्सा है वो अलग हो गया है और यहाँ पर इसके साथ ये एमाइड फॉर्मेशन कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपका जो है Tolbutamide की Synthesis होती है जो कि काफी आसान है। तो इस मेथड में सबसे पहले एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हुई क्लोरोसल्फोनिक एसिड से, फिर उसके बाद अमोनिया के साथ रिएक्शन करके हमने Cl हटा के NH2 group लगाया, फिर हमने एस्टर ग्रुप लगाया और फिर हमने इस एस्टर के कार्बोनिल ग्रुप को अपने पास रखा और बाकी के हिस्से को आउट कर दिया और उस हिस्से की जगह पर आपका इस मॉलिक्यूल के साथ अटैच हो गया और यहाँ पे फाइनली हमारा Tolbutamide बन गया। तो ये Tolbutamide की दूसरी Synthesis थी। तो मुझे लगता है आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी और इसी तरीके से अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए मॉलिक्यूल के साथ। Thank you so much.